Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। तो देखिए, आपके आगामी फॉरेस्ट गार्ड के एग्ज़ाम के रिगार्डिंग आज मैं आप सभी के लिए उत्तराखंड की रिवीजन क्लास लेके आई हूँ और ये क्लास आपके अदर उत्तराखंड एग्ज़ाम के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो आप सभी लोग हमारी इस क्लास में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। तो चलिए आज की इस क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ये भी Study with Aim के नाम से ही बना हुआ है और टेलीग्राम चैनल पर रात को आठ बजे क्विज़ का भी आयोजन किया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको क्विज़ के रूप में दिए जा रहे हैं, तो आप कोई ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं और इस सेशन का पहला क्वेश्चन है, जोशीमठ औली रोप वे शुरू किया गया। तो देखिए, जोशीमठ औली रोप वे शुरू किया गया अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कौन नदी केदारनाथ से रुद्रप्रयाग होते बहती है? तो देखिए, केदारनाथ से रुद्रप्रयाग होते बहती है आपकी मंदाकिनी नदी। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बद्रीनाथ मंदिर स्थित है। बद्रीनाथ मंदिर स्थित है चमोली में। ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, पंच केदार वर्ग में निम्न में से कौन एक नहीं है? तो देखिए, पंच केदार वर्ग में कौन सा नहीं है? विश्वनाथ। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड का सबसे बड़ा हिमनद है। तो देखिए, उत्तराखंड राज्य का सबसे बड़ा हिमनद या ग्लेशियर कौन सा है? गंगोत्री ग्लेशियर। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट देखेंगे, कुमाऊं का सबसे बड़ा ग्लेशियर या हिमनद है। तो देखिए, कुमाऊं का सबसे बड़ा ग्लेशियर या फिर हिमनद कौन सा है? मिलम हिमनद, जो कि पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, महात्मा गांधी ने राज्य के किस स्थान को भारत का स्विट्जरलैंड कहा था? तो देखिए, महात्मा गांधी ने राज्य के किस स्थान को स्विट्जरलैंड कहा था? कौसानी को, जो कि बागेश्वर जनपद में है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हेमकुंड झील घिरी हुई है। हेमकुंड झील जो है ये सात पर्वतों से घिरी हुई है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सा स्थान कैलाश मानसरोवर से सबसे कम दूरी पर है? तो देखिए, कैलाश मानसरोवर से सबसे कम दूरी पर स्थित स्थान कौन सा है? ये स्थान है तवाघाट। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे, अस्कोट वन्य जीव सेंचुरी है। तो देखिए, अस्कोट वन्य जीव सेंचुरी ये है आपके पिथौरागढ़ जनपद में। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पिथौरागढ़ से एक किलोमीटर दूर स्थित वह स्थान जहाँ ऊनी वस्तुएँ जैसे कि शाल, पंखी, पश्मीना, दुसाले, कालीन व जड़ी बूटियाँ मिलती है। तो पिथौरागढ़ से एक सौ पैंसठ किलोमीटर दूर स्थित ये स्थान है मुनस्यारी, जहाँ ऊनी वस्तुएँ, शॉल, पंखी, पश्मीना, दुसाले, कालीन व जड़ी बूटियाँ मिलती हैं। तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे, गांधी जी ने श्रीमद् भगवद गीता पर अपनी प्रसिद्ध भूमिका अनासक्ति योग टीका कहाँ लिखी थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए, गांधी जी ने श्रीमद् भगवद गीता पर अपनी प्रसिद्ध भूमिका अनासक्ति योग टीका लिखी थी कहाँ पर? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका कौसानी में। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक स्थापित है। तो देखिए, भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक स्थापित है कहाँ पर? केदारनाथ में। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे, उत्तराखंड के किस हिल स्टेशन को पहाड़ों की रानी कहा जाता है? तो देखिए, पहाड़ों की रानी किसे कहा जाता है? आप सभी को पता है, मसूरी को कहा जाता है। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे, निम्न में से कौन पंच प्रयागों में सम्मिलित नहीं है? तो देखिए, पंच प्रयागों में से कौन इनमें सम्मिलित नहीं है? करेक्ट आंसर है आपका केशव प्रयाग। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखेंगे, कौन मंदिर बारह ज्योतिर्लिंगों में सम्मिलित है? तो बारह ज्योतिर्लिंगों में सम्मिलित मंदिर है आपका केदारनाथ मंदिर। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पंचप्रयाग किन जिला समूहों में स्थित है? तो देखिए, पंचप्रयाग जो है ये किन जिला समूहों में स्थित है? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका चमोली, रुद्रप्रयाग और टिहरी में। ऑप्शन बीस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे, उत्तराखंड के चारों धाम, चारों धाम कौन कौन से? गंगोत्री, यमुनोत्री, बद्रीनाथ और केदारनाथ। तो उत्तराखंड के चारों धाम किन जिला समूहों में स्थित हैं? देखिए, उत्तराखंड के चारों धाम स्थित है उत्तरकाशी, रुद्रप्रयाग और चमोली जिला समूह में। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड के किस जनपद में केदारनाथ मंदिर स्थित है? तो देखिए, केदारनाथ मंदिर स्थित है आपके रुद्रप्रयाग में। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे, निम्न पंच केदार में से कौन रुद्रप्रयाग में है? तो देखिए, पंच केदार में से कौन सा रुद्रप्रयाग में है? केदारनाथ, तुंगनाथ, मदमहेश्वरनाथ सभी हैं। तो सभी ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राज्य के चारों धामों में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित धाम है। तो राज्य के चारों धामों में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित धाम है आपका केदारनाथ धाम। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राज्य में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित मंदिर है। तो देखिए, राज्य में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित मंदिर है आपका तुंगनाथ मंदिर। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विद्वानों के अनुसार खांडव वन था वर्तमान। तो देखिए, विद्वानों के अनुसार खांडव वन था वर्तमान हरिद्वार। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे, निम्न में से कौन सा मंदिर रानीखेत के पास है? तो देखिए इनमें से रानीखेत के पास स्थित मंदिर कौन सा है? ये मंदिर है आपका कोट माई का मंदिर। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बद्रीनाथ जिन्हें विशाल बद्री भी कहा जाता है, तो बद्रीनाथ या विशाल बद्री मंदिर के आसपास निम्न में से क्या नहीं है? तो क्या नहीं है ये बताना है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए पंचधाराएं हैं बद्रीनाथ के आसपास, पंचशिलाएं हैं, पंचकुंड हैं, लेकिन पंच गुफा नहीं है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ओम पर्वत स्थित है। देखिए ओम पर्वत आपके है पिथौरागढ़ जनपद में। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे, निम्न में से किस पर्वतीय स्थल को पहाड़ों की रानी कहा जाता है? तो देखिए पहाड़ों की रानी किस पर्वतीय स्थल को कहा जाता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका चक्राता को। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पहाड़ों की रानी ने पहाड़ों का राजा कहा जाता है किसे? चक्राता को। इसको करेक्ट कर लीजिएगा आप सभी लोग। अगला क्वेश्चन है, ढिकाला किस राष्ट्रीय उद्यान का प्रवेश द्वार है? तो देखिए ढिकाला जो है ये किस राष्ट्रीय उद्यान का प्रवेश द्वार है? करेक्ट आंसर है आपका कॉर्बेट। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, कुब्जा मृग किसका प्राचीन नाम है? तो देखिए कुब्जा मृग प्राचीन नाम किसका है? करेक्ट आंसर है आपका ऋषिकेश का। ऋषिकेश को प्राचीन में क्या कहा जाता था? कुब्जा मृग। अगला क्वेश्चन है, उत्तरकाशी का प्राचीन नाम क्या है? उत्तरकाशी का प्राचीन नाम है क्या? बाड़ा हाट। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, प्रसिद्ध सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? देखिए प्रसिद्ध सूर्य मंदिर है आपके कटारमल में। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वशिष्ठ गुफा कहाँ स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वशिष्ठ गुफा स्थित है आपके कहाँ पर? टिहरी गढ़वाल में। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे, बद्रीनाथ धाम राज्य के किस जिले में स्थित है? तो देखिए बद्रीनाथ धाम स्थित है आपके कहाँ पर? चमोली में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, शंकराचार्य का ज्योतिर्पीठ कहाँ स्थित है? तो देखिए शंकराचार्य का ज्योतिर्पीठ ये बताना है कहाँ पर स्थित है। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका जोशी मठ में। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में कौन सुमेलित नहीं है? तो देखिए कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है ये बताना है। तो ताम्र नगरी अल्मोड़ा ये आपका सुमेलित है बिल्कुल। बाल मिठाई का घर नैनीताल, बाल मिठाई का घर किसे कहा जाता है? अल्मोड़ा को ही कहा जाता है। तो यहाँ पे नैनीताल दिया हुआ है, तो ये आपका सुमेलित नहीं है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। बाकी मिनी कश्मीर कहा जाता है पिथौरागढ़ को, बिल्कुल सही है। गायत्री तीर्थ हरिद्वार को कहा जाता है, ये भी आपका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में कौन सुमेलित नहीं है? तो इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है ये आपका बताना है यहाँ पे। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए करेक्ट आंसर है पर्यटकों की नगरी मसूरी।
कौन सा इसमें से सुमेलित नहीं है ये बताना है। तो पर्यटकों की नगरी मसूरी को कहा जाता है, ये आपका इनकरेक्ट है, यानी कि सुमेलित नहीं है, सॉरी सुमेलित नहीं है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? तो देखिए इनमें से सुमेलित कौन सा नहीं है, करेक्ट आंसर है भारत का एडिनबरा रानीखेत को कहा जाता है, ये आपका सुमेलित नहीं है। हिमालय की द्वारिका द्वाराहाट को कहा जाता है, बलाना कहा जाता है, बलना कहा जाता है कौशानी को, छोटा कश्मीर कहा जाता है पिथौरागढ़ को। तो सुमेलित नहीं है भारत का एडिनबरा रानीखेत, ये आपका सुमेलित नहीं है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राज्य में स्थित चारों धामों का हरिद्वार से दूरी के बढ़ते क्रम में निम्न में से कौन सही है? तो देखिए राज्य में स्थित चारों धामों का हरिद्वार से दूरी के बढ़ते क्रम में निम्न में से कौन सही है ये बताना है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका यमुनोत्री, केदारनाथ, गंगोत्री और बद्रीनाथ। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राज्य में स्थित चारों धामों का समुद्र तल से ऊंचाई के बढ़ते क्रम में निम्न में से कौन सही है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे गंगोत्री, बद्रीनाथ, यमुनोत्री और केदारनाथ। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न कुंडों में से कौन बद्रीनाथ के पास नहीं है? कौन सा कुंड है जो कि बद्रीनाथ के पास स्थित नहीं है? तो करेक्ट आंसर है आपका व्यास कुंड। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखेंगे, निम्न मठों में कौन सुमेलित नहीं है? तो देखिए इन मठों में सुमेलित नहीं है आपका केशोराय मठ टिहरी गढ़वाल। केशोराय मठ किस जनपद में स्थित है? आप जल्दी से कमेंट करके बताइएगा अगर आपको आंसर आ रहा है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बद्रिकाश्रम के पास स्थित नर नारायण पर्वत प्रतीक है। तो देखिए बद्रिकाश्रम के पास स्थित है नर नारायण पर्वत और ये किसका प्रतीक है ये बताना है। तो देखिए नर नारायण जो पर्वत हैं ये प्रतीक है अर्जुन व विष्णु के। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न गुफाओं व जिला में कौन सुमेलित नहीं है? तो देखिए इनमें से सुमेलित कौन सा नहीं है? शंकर गुफा रुद्रप्रयाग, ये आपका सुमेलित नहीं है। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे, हरिद्वार में मनसा देवी मंदिर किस पर्वत पर स्थित है? तो देखिए हरिद्वार में मनसा देवी का मंदिर स्थित है बिल्व नामक पर्वत पर। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, हरिद्वार की अधिष्ठात्री देवी हैं। तो देखिए हरिद्वार की अधिष्ठात्री देवी कौन है? करेक्ट आंसर है माया देवी। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे, निम्न में से द्रोण घाटी कहाँ स्थित है? देखिए द्रोण घाटी स्थित है आपके कहाँ पर? करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देहरादून में। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, निम्न में से कौन स्थल देहरादून में नहीं है? तो देखिए इनमें से देहरादून में नहीं है आपकी, आपका कौन सा स्थल? हर की दून। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रसिद्ध पर्यटन स्थल खिरसू स्थित है। तो देखिए प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है खिरसू और ये कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है आपके पौड़ी गढ़वाल में। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कटारमल सूर्य मंदिर की वास्तु शैली है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए कटारमल सूर्य मंदिर किस जनपद में स्थित है? अल्मोड़ा जनपद में है और इसकी वास्तु शैली बतानी है तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका उत्तराखंड शैली का बना है कटारमल सूर्य मंदिर। अगला देखेंगे, निम्न में से किसे गंगोत्री व यमुनोत्री का प्रवेश द्वार कहा जाता है? तो देखिए गंगोत्री व यमुनोत्री का प्रवेश द्वार कहा जाता है किसे? मसूरी को। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, कालिदास के मेघदूतम काव्य में निम्न में से किस स्थान का वर्णन है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कनखल। कालिदास की एक रचना है मेघदूत, जिसमें वर्णन किया गया है कल कनखल, और कनखल आपके स्थित है कहाँ पर? हरिद्वार में। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस स्थान पर लक्ष्मण जी का एक मंदिर है? तो देखिए लक्ष्मण जी का एक मंदिर कहाँ पर स्थित है? हेमकुंड में। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, चितई मंदिर कहाँ स्थित है? तो देखिए चितई मंदिर की बात करें तो ये है आपके कहाँ पर? अल्मोड़ा जनपद में। अगला क्वेश्चन है, गोविंद वल्लभ पंत की जन्मभूमि निम्न में से किसके पास है? तो देखिए गोविंद वल्लभ पंत जी की जो जन्मभूमि है ये कहाँ पर स्थित है? करेक्ट आंसर है आपका यहाँ पे शीतला खेत के पास। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखेंगे, पाताल भुवनेश्वर मंदिर निम्न में से किस जिले में स्थित है? तो पाताल भुवनेश्वर मंदिर स्थित है आपके पिथौरागढ़ जिले में। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, निम्न में से कौन राष्ट्रीय उद्यान तीन जिलों में विस्तृत है? तो देखिए कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है जो कि तीन जिलों में विस्तृत है? करेक्ट आंसर हो जाएगा राजाजी राष्ट्रीय उद्यान। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सर्वाधिक पर्यटकों को आकर्षित करने वाला राष्ट्रीय उद्यान कॉर्बेट है, इस दृष्टि से दूसरे स्थान पर है। तो देखिए दूसरे स्थान पर पर्यटकों को आकर्षित करने वाला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा राजाजी राष्ट्रीय उद्यान। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से किस राष्ट्रीय उद्यान के मध्य पाटली दून स्थित है? पाटली दून ये किस राष्ट्रीय उद्यान के मध्य स्थित है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है आपका कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखेंगे, राज्य का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला राष्ट्रीय उद्यान निम्न में से कौन सा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राज्य का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान। अगला देखेंगे, राज्य का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला वन्यजीव विहार कौन सा है? देखिए राज्य का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला वन्यजीव विहार है केदारनाथ वन्यजीव विहार। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे, आदि गुरु शंकराचार्य ने बद्रिकाश्रम में स्थापित मूर्ति को निकाली थी। तो देखिए आदि गुरु शंकराचार्य ने बद्रिकाश्रम में जो स्थापित मूर्ति थी इसको कहाँ से निकाला था? करेक्ट आंसर हो जाएगा नारद कुंड से। नारद कुंड से यह मूर्ति निकाली गई थी। अगला देखेंगे, रघुनाथ मंदिर किस जिले में स्थित है? रघुनाथ मंदिर स्थित है आपके टिहरी गढ़वाल में।
टिहरी गढ़वाल के देवप्रयाग में स्थित है रघुनाथ मंदिर। अगला देखेंगे महाकाली शक्तिपीठ किस जिले में स्थित है? तो देखिए महाकाली शक्तिपीठ ये स्थित है आपके पिथौरागढ़ जिले में। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे प्राचीन नागनाथ मंदिर किस जिले में स्थित है? तो प्रसिद्ध नागनाथ मंदिर स्थित है चंपावत जिले में। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आप सभी को ये सेशन पसंद आ रहा है तो जल्दी से लाइक कर लें। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए। और आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, गोलू देवता का मंदिर निम्न में से किस जिले में स्थित है? तो देखिए गोलू देवता का मंदिर है आपके अल्मोड़ा में। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे ऋषिकेश में स्थित मुनि की रेती किस जिले के अंतर्गत है? तो देखिए मुनि की रेती ये किस जिले के अंतर्गत आता है जो कि ऋषिकेश में स्थित है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा टिहरी गढ़वाल के अंतर्गत। मुनि की रेती ऋषिकेश के पास स्थित है और ये टिहरी गढ़वाल जिले के अंतर्गत आता है, इसको ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ऋषिकेश से 15 किलोमीटर की दूरी पर स्थित मणिकूट पर्वत निम्न में से कौन प्रसिद्ध मंदिर है? तो देखिए ऋषिकेश से 15 किलोमीटर दूरी पर स्थित मणिकूट पर्वत पर निम्न में से कौन सा प्रसिद्ध मंदिर है? तो करेक्ट आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा नीलकंठ मंदिर। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे उत्तरकाशी का पुराना नाम है। तो देखिए उत्तरकाशी का पुराना नाम क्या है? करेक्ट आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा बाड़ाहाट। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला देखेंगे निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? तो देखिए सुमेलित नहीं है इनमें से कौन सा? गंगा का द्वार गंगोत्री। अगला क्वेश्चन देखेंगे गंगा का द्वार किसे कहा जाता है? कमेंट करके बताइएगा आप सभी लोग। अगला देखेंगे छिपला केदार निम्न में से छिपला केदार मंदिर निम्न में से किस जिले में स्थित है? छिपला केदार मंदिर है आपके पिथौरागढ़ में। अगला देखेंगे किस धार्मिक यात्रा की शुरुआत गौरीकुंड से पैदल मार्ग पैदल प्रारंभ होती है? तो देखिए कौन सी ये धार्मिक यात्रा है जिसकी शुरुआत गौरीकुंड से पैदल प्रारंभ होती है? तो ये यात्रा है आपकी केदारनाथ यात्रा। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे निम्न में से बागनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए बागनाथ मंदिर है स्थित आपके कहाँ पर? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका बागेश्वर में। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। आप सभी को काफ़ी सारी क्लासेस प्रोवाइड कराई जा रही हैं Study with Aim के द्वारा आपके फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम के रिगार्डिंग। आज से आपके रिवीजन क्लासेस से चलेंगे तो फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम के लिए, तो आप सभी लोग इन क्लासेस को फॉलो ज़रूर कीजिएगा। और काफ़ी सारे क्वेश्चन ऐसे रहते हैं जो कि हमारे सेशन से पूछे जाते हैं, तो आप सभी लोग इन क्लासेस को ज़रूर फॉलो कीजिए। और जिन लोगों ने अभी भी Study with Aim को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। अगला देखेंगे कण्वाश्रम किस नदी के तट पर स्थित है? तो देखिए कण्वाश्रम है आपके मालिनी नदी के तट पर। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे सही युग्म का चयन करना है। तो देखिए सही युग्म कौन सा है?
गंगोत्री और यमुनोत्री मंदिर ये उत्तरकाशी में है। नानक मत्ता उधम सिंह नगर में, झंडा मेला देहरादून में। सभी युग्म आपके सही हैं तो ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे पर्यटन क्षेत्र खिरसू निम्न में से किस जिले में स्थित है? तो खिरसू है आपके कहाँ पर? पौड़ी गढ़वाल में। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे प्रसिद्ध टपकेश्वर महादेव मंदिर कहाँ स्थित है? तो प्रसिद्ध टपकेश्वर महादेव का जो मंदिर है ये कहाँ पर? देहरादून जिले में स्थित है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे नागदेव ताल निम्न में से कहाँ स्थित है? नागदेव ताल ये स्थित है आपके कहाँ पर? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है रानीखेत अल्मोड़ा में। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखेंगे पिरान कलियर कहाँ स्थित है? देखिए पिरान कलियर ये आपके कहाँ पर स्थित है? रुड़की के नज़दीक। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, नैनीताल की खोज किस ब्रिटिश यात्री ने की थी? तो देखिए नैनीताल की खोज ये किस ब्रिटिश यात्री ने की थी? पी बैरन ने। कब की थी ये आप कमेंट करके बताइएगा। अगला देखेंगे कटारमल का प्रसिद्ध मंदिर निम्न में से किस देवता का है? तो देखिए कटारमल का जो प्रसिद्ध मंदिर है ये है सूर्य देवता का। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे निम्न में से पाताल भुवनेश्वर क्या है? तो देखिए पाताल भुवनेश्वर एक गुफा है, एक ताल है, एक पार्क है, एक नदी है, क्या है ये बताना है। तो पाताल भुवनेश्वर जो है ये एक गुफा है। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है और ये किस जनपद में है? पिथौरागढ़ जनपद में। अगला देखेंगे निम्न में से सही युग्म का चयन कीजिए। तो देखिए हर्षिल उत्तरकाशी, ऊखीमठ और रुद्रप्रयाग, कालीमठ नैनीताल, कौन कौन से इसमें सही युग्म है ये बताना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए और बी सही हैं, हर्षिल उत्तरकाशी और ऊखीमठ रुद्रप्रयाग, ये दोनों ही करेक्ट हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे निम्न में से कौन सा या कौन से युग्म सही हैं ये बताना है। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे टपकेश्वर मंदिर देहरादून, केदारनाथ मंदिर रुद्रप्रयाग, जागेश्वर मंदिर अल्मोड़ा, सभी सही हैं। तो ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे गलत युग्म का चयन करना है। एक तरफ आपके मंदिर दिए हुए हैं, दूसरी तरफ स्थान, कौन सा मंदिर किस स्थान पर स्थित है ये बताना है। भारत माता मंदिर कहाँ पर स्थित है? देखिए भारत माता मंदिर जो है ये आपके हरिद्वार में है, बिल्कुल सही है। कैंची धाम आपके अल्मोड़ा में नहीं है, ये है आपके नैनीताल में। तो इसमें गलत युग्म बताना था तो ऑप्शन बी आ है यहाँ पे आपका गलत युग्म हो जाएगा। काली मठ है रुद्रप्रयाग में और कुंजापुरी मंदिर है टिहरी में, बाकी सही है। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे गलत युग्म हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे प्राचीन समय में निम्न में से किसे कुब्जा मृग के रूप में जाना जाता था? तो प्राचीन समय में कुब्जा मृग के रूप में किसे जाना जाता था? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऋषिकेश को। अगला देखेंगे निम्न में से कौन सा या कौन से पर्वत द्वीपीय नगर हैं? तो इनमें से पर्वत द्वीपीय नगर बताने हैं। करेक्ट आंसर है आपका काठगोदाम, ऋषिकेश, कोटद्वार सभी हैं, तो ये सभी ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है और ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला देखेंगे कमलेश्वर मंदिर कहाँ पर स्थित है? देखिए कमलेश्वर मंदिर है आपके कहाँ पर? श्रीनगर में। अगला क्वेश्चन देखेंगे निम्न में से हरिद्वार का प्राचीन नाम है। तो देखिए हरिद्वार का प्राचीन नाम क्या है? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका मायावती या फिर गंगा द्वार। अगला देखेंगे उत्तरकाशी का ऐतिहासिक नाम है। उत्तरकाशी का ऐतिहासिक नाम है बाड़ा हाट। अगला क्वेश्चन देखेंगे निम्नलिखित में से कौन सा पर्वत द्वीपीय नगर नहीं है? तो देखिए इनमें से पर्वत सॉरी पर्वत पदीय नगर नहीं है ये बताना है। तो पर्वत पदीय नगर कौन सा नहीं है? रुद्रपुर। अगला देखेंगे श्री पूर्णागिरी मंदिर उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है? तो पूर्णागिरी मंदिर है आपके चंपावत जिले में। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से स्थान देहरादून जनपद में स्थित है? तो देखिए इनमें से देहरादून जनपद में कौन से स्थान स्थित है ये बताना है। तो Malsi deer park, tiger fall, Lachhiwala सभी हैं। उपरोक्त तो सभी ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे व्यास गुफा कहाँ पर स्थित है। देखिए व्यास गुफा स्थित है आपके कहाँ पर, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है देखिए बद्रीनाथ में। व्यास गुफा है बद्रीनाथ में। अगला क्वेश्चन देखेंगे लाल टिब्बा नामक पर्यटन स्थल कहाँ स्थित है। लाल टिब्बा नामक पर्यटन स्थल स्थित है आपके मसूरी में। अगला देखेंगे टिफिन टॉप कहाँ पर स्थित है। टिफिन टॉप है आपके नैनीताल में। अगला देखेंगे महासु देवता की पूजा होती है। महासु देवता की पूजा कहाँ पर होती है? देहरादून में। अगला क्वेश्चन देखेंगे महासु किस जनजाति के प्रसिद्ध देवता हैं, ये आप कमेंट करके बताइएगा। अगला देखेंगे निम्नांकित में से किस एक पर्वतीय स्थान को महात्मा गांधी जी ने भारत का स्विट्जरलैंड कहा था? तो ये कौन सा स्थान था? ये था आपका कौसानी। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे उत्तरकाशी का पौराणिक नाम क्या है? उत्तरकाशी का पौराणिक नाम है सौम्य काशी। ये आपको याद रखना है, पौराणिक नाम और प्राचीन नाम दोनों ही अलग अलग नाम है, इनको ध्यान रखेंगे। अगला देखेंगे आ, उत्तर दिशा में भारत का अंतिम गांव माणा किस जिले में स्थित है? तो देखिए उत्तर दिशा में भारत का अंतिम गांव है माणा और ये किस जिले में स्थित है? चमोली जिले में। अगला देखेंगे फ्रैंक स्मिथ ने किसकी खोज की थी? फ्रैंक स्मिथ ने किसकी खोज की थी? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका फूलों की घाटी की। कब की थी? कमेंट करके बताएं आप सभी लोग। अगला देखेंगे उत्तराखंड में श्री यंत्र टापू स्थित है। तो देखिए उत्तराखंड राज्य में श्री यंत्र टापू ये कहाँ पर स्थित है? श्रीनगर में। श्रीनगर, श्री श्री से याद रखेंगे, श्रीनगर में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे अगला है आपका देहरादून जनपद में स्थित प्राचीन चार सिद्ध पीठों में सम्मिलित नहीं है। तो देखिए देहरादून जनपद में स्थित चार सिद्ध पीठों में कौन सा सम्मिलित नहीं है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा भैरव सिद्ध, ऑप्शन ए यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखेंगे वाराही देवी मंदिर उत्तराखंड में कहाँ स्थित है? वाराही देवी का जो मंदिर है ये है आपके देवी धुरा में, और किस जनपद में स्थित है पूछा जाए तो चंपावत जनपद हो जाएगा आपका। अगला देखेंगे जागेश्वर धाम किस नदी के किनारे स्थित है? जागेश्वर धाम है आपके जाट जटागंगा या जाड़ गंगा भी इसे कहा जाता है, तो जटागंगा याद रखें। अगला देखेंगे प्रसिद्ध मंदिर हाट कालिका कहाँ स्थित है? तो देखिए प्रसिद्ध मंदिर हाट कालिका ये स्थित है आपके कहाँ पर? गंगोली हाट में। अगला देखेंगे प्रसिद्ध गर्जिया देवी मंदिर किस नदी के किनारे अवस्थित है? गर्जिया देवी का जो मंदिर है ये अवस्थित है किस नदी के किनारे? करेक्ट आंसर हो जाएगा कोसी नदी के किनारे, तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे मुचकुंद गुफा कहाँ स्थित है? देखिए मुचकुंद जो गुफा है आपकी ये स्थित है कहाँ पर? बद्रीनाथ के पास। अगला देखेंगे शंकर गुफा कहाँ पर स्थित है? शंकर गुफा है देवप्रयाग में। अगला है आपका देखिए निम्न में कौन सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित है? तो देखिए सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित है इनमें से कौन सा प्रयाग बताना है, तो विष्णु प्रयाग जो है ये सर्वाधिक ऊंचाई पर है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो ओके गाइस, आज के इस सेशन में इतना ही। I hope आप सभी को आज का ये सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आता है तो इस सेशन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।